नवनीत जी, फिलहाल किस तरह से वहां पर माहौल बना हुआ है और इसमें जो स्विंग स्टेट कहे जाते हैं वो किस तरह की भूमिका निभाने वाले हैं?
I think the latest जो नई रिपोर्ट आई है उसके हिसाब से इकोनॉमिस्ट मैगजीन जो बहुत रिस्पेक्टेबल मैगजीन है उन्होंने अभी रिपोर्ट निकाली है कि uh, लग रहा है कि कमला हैरिस जीतेगी और ये भी लिखा है कि कोई भी जीत सकता है, पर इस टाइम पे मोमेंटम जो है, जो uh, जोर है वो कमला हैरिस के साथ है। Um, और uh, अगर वो जीत जाएंगी तो इंडिया के लिए बहुत uh, गर्व की बात है। आज से कोई 10, 15, 20, 25, 50 साल पहले कोई बोलता है कि कोई इंडियन लड़की अमेरिका की प्रेसिडेंट बन जाएगी तो किसी ने ये बात माननी नहीं थी। पर हम आ, कई सालों से इस बात की बहुत कोशिश कर रहे हैं कि इंडियंस, हम सिर्फ एक परसेंट हैं, वन पॉइंट टू परसेंट है अमेरिका में, but we want political representation होनी चाहिए। जितने भी कॉरिडोर्स हैं पावर के, media, entertainment professionals, doctors, business people, executives, companies के प्रेसिडेंट, एक परसेंट से ज़्यादा चाहिए हमको। और कमला हैरिस को हम बीस पच्चीस साल से सपोर्ट कर रहे हैं। आ, उन्होंने अपनी लाइफ सारी, अभी वो साठ साल की हुई पिछले हफ्ते, सारी अपनी लाइफ उन्होंने कंट्री के लिए डिवोट की है।
हम्म
District attorney, attorney general, senator, vice president, और 46 प्रेसिडेंट्स अब तक रह चुके हैं, उनमें से 26 लॉयर्स थे। uh, अगला president will be number 47। अगर कमला हैरिस जी बन जाएंगी तो वो ट्वेंटी सेवेंथ लॉयर होंगी प्रेसिडेंट अमेरिका की। शोज की कितना लॉ एंड ऑर्डर पे जोर है उस कंट्री में। और 220 करोड़ लड़कियां हैं अठारह साल से छोटी इंडिया में, और पूरे दुनिया में 80 करोड़ लड़कियां हैं जो अठारह साल से छोटी हैं।
हम्म
सबके लिए अगर कमला हैरिस प्रेसिडेंट बन जाएगी, सबके लिए कितना हिम्मत होगी कि हम लाइफ में कुछ भी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। और एडवोकेट और ट्रंप सपोर्टर हैं रवि बत्रा साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रवि जी, मैं आपसे समझना चाहूंगी, अगर ट्रंप वापस से जीतते हैं किस तरह से भारत के साथ उनका रिलेशन होगा और आपको क्या लग रहा है, क्या वाकई ट्रंप को सपोर्ट मिल जाएगा?
Uh, let me just correct your introduction. I'm not a Trump supporter. I'm an America supporter.
Okay.
Uh, and, and the election, uh, which every American is voting in today, uh, is the direction each American wants America to go in. And so therefore, our, our goal, our goal is America first. America first, politics second. Um, you know, Our greatest, one of our greatest presidents was,
Ravi ji, अगर संभव है, अगर आप हिंदी में हमारे दर्शकों से बात कर सकें तो।
I'm sorry, I can't do that. So, um, uh, you know, when America was divided during the Civil War, one of our best presidents was Abraham Lincoln, and he said, with malice towards none and charity towards all.
Okay.
America, that's what America is, and every country on earth should want to be an American ally. Uh, all this, all this Jimmy the Greek betting that goes on, whether Kamala Harris wins or, or Donald Trump wins, it doesn't really matter to outside nations because America is good for every nation on earth. Um, as far as we're concerned, we're going through a very divided time in our life. And um, I do believe that Donald Trump is going to win, and he may even win the Senate, which would be a landslide victory.
Hmm
That doesn't make Kamala Harris a, a, a bad candidate. It doesn't, it, because Joe Biden stepped out of the way in a very graceful manner. Uh, but it doesn't, you know, these are internal issues for us.
hmm
The, these are internal, these are internal issues for us and are of no, uh, and are of no moment to every other country.
okay,
All, all you need to know is whoever we elect is, is going to lead America well and is good for the rest of the world.
all right sir,
All right. So uh, you'll let me go because I'm in, in uh, something else.
या
Okay. Bye-bye.
Okay. Uh, मैं प्रिया टंडन का रुख करना चाहूंगी, राजनीतिक विश्लेषक हैं, और रिलेशन किस तरह से दूसरे नेशंस के साथ होंगे, दूसरी कंट्रीज के साथ कैसे होंगे, और uh, रूस, यूक्रेन और इजराइल की जंग पर क्या असर पड़ेगा अगर डोनाल्ड ट्रंप जीतते हैं तो किस तरह से असर पड़ेगा मैम, और अगर कमला हैरिस जीतते हैं तो किस तरह से वहां पर असर पड़ने वाला है, उसके बारे में बताइए।
तो नमस्कार, अ, मुझे इनवाइट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अ, सही बात है, दोनों जो कैंडिडेट्स हैं उनका रुझान ग्लोबल पॉलिटिक्स की, की तरफ बहुत काफ़ी फ़र्क है। जैसे आप जानती हैं, ट्रंप थ्रू आउट कहते आ रहे हैं कि अगर वो जीतते हैं तो वो जितनी भी वॉर्स हो रही हैं उन पे उनमें से अपने आप को वापस खींच लेंगे। वो वो समझते हैं कि अमेरिका को वॉर्स के में इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म
जो देश काम करना चाहते हैं वो लड़ना लड़ना चाहे नहीं लड़ना चाहे, उसमें अमेरिका का कोई कोई रोल नहीं होना चाहिए। अ, और इंक्लूडिंग जो इसराइल में हो रहा है या जो यूरोप में हो रहा है। जहां तक कमला हैरिस का सवाल है, वो और बाइडन के साथ जो उनकी रुझान रहा है कि वॉर्स देखिए उनके टाइम पे हुई भी हैं, हो भी रही हैं, और उसको एकदम से उससे विड्रॉ करना मुश्किल है।
हम्म हम्म
जैसे आप देख चुकी हैं, पहले हो चुका है कि अ, एकदम से विड्रॉ किया गया था अफगानिस्तान से, तो it was it was a huge mess.
हम्म
तो वो ये नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए जो जहाँ तक वॉर्स को लेके सवाल है, डेमोक्रेट्स के ज़माने में वॉर होती रहती हैं और इनका और इनका पार्टिसिपेशन फुल होता है।
हम्म।
जहाँ तक ट्रंप का सवाल है, ट्रंप कंप्लीटली विड्रॉ करना चाहते हैं और हर हर वो तख्ते से कह रहे हैं कि we need to withdraw completely.
हम्म। हम्म।
तो ये तो जहाँ तक फॉरेन पॉलिसी का सवाल है, फर्क है दोनों की फॉरेन पॉलिसी में बहुत फर्क है। और आई थिंक ट्रंप चाहते हैं कि इनवर्ड लुकिंग अमेरिका को देखें, अमेरिका फर्स्ट, जॉब्स को लेके, डिफरेंट पॉलिसीज को लेके, बॉर्डर सिचुएशंस को लेके कंप्लीटली अमेरिका कंसंट्रेट होना चाहिए।
हम्म।
जहाँ तक डेमोक्रेट्स का सवाल है, वो ज़्यादा ग्लोबल थिंकिंग में सोच रहे हैं कि अलग अलग कंट्रीज के साथ कैसे बनाया जाए, कैसे बात करी जाए। तो वो हाँ तो फ़र्क है ही।
हम्म, बिल्कुल। सुनील हाली जी से मैं समझना चाहूंगी, इंडिया के लिए किसका बनना ज्यादा ठीक होगा? क्या ट्रंप जिस तरह से इंडिया को लेकर हमेशा एक सॉफ्ट कॉर्नर दिखाई दिया है, क्या अगर ट्रंप बनते हैं तो वो इंडिया के फेवर में जाएगा या कमला हैरिस, चूंकि वो उनका ताल्लुक हमारे देश के साथ भी है, भारत के साथ भी है?
IndiaTV के दर्शकों को मेरा नमस्कार। All my colleagues who are here, my dear friends, uh, greetings to all of you. Thank you for inviting. मेरा मानना यह है कि इंडिया के लिए ट्रंप का आना ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये तो हमें वैसे भी मालूम है कि uh, मतलब जब बाइडेन साहब यहाँ आए थे उस समय रिश्ते हमारे थोड़े नाजुक रहे थोड़ी देर तक, बट इंडिया की जो इस समय पोजीशन है वो इतनी स्ट्रांग है। आइडियली देखा जाए, चाहे वो ट्रंप आए चाहे वो कमला जी आए, इट डजंट मैटर, इंडिया के साथ रिश्ता बहुत जरूरी है because it is the biggest market today, you can not ignore it. And हमने पिछले चार सालों में ध्यान से देखा कि बाइडेन की जो रूप है वो भी हमारी तरफ रुख बदल गई और धीरे धीरे दोस्ती वापस कामयाब हो गई।
हम्म।
At the end of the day bottom line तो यह है कि अमेरिका और अमेरिकन के लिए अमेरिका फर्स्ट ही रहना चाहिए और वो रहेगा। उसमें कौन पहुंचता है, जैसे हम एज ए इंडियन जब हम हैं, यदि भारतवासी हैं, तो हम पहले इंडिया में इंडिया की बात पहले सोचेंगे, बाकी फिर बातें करेंगे। तो मेरा ये मानना है कि वैसे तो दोनों ही के पास कोई ऑप्शन ही नहीं है इंडिया के बगैर कुछ करने की, क्योंकि they have to balance the Central Asia, South Asia, but because we have two partners on either side, उधर मोदी जी हैं, उनकी सरकार है और उनका एक लंबा रिश्ता भी रहा है, इधर ट्रंप साहब आएंगे, उनका भी रिश्ता रहा है, और Trump is a clear cut businessman, for him business is very very important. तो उनसे भी इंडिया का रिश्ता बनाने के लिए बिजनेस चाहिए उनको इंडिया से, और वो अच्छी मार्केट है।
हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि वो उस तरफ ज्यादा ध्यान देंगे। तो शायद ऐसे ही लग रहा है कि अगर ट्रंप जीतेंगे तो भारत के थोड़ा सा बेहतर रहेगा।
हम्म।
Even though like I said, इस कंट्री में लोगों को किसी से कोई मतलब नहीं है, काम धंधे से मतलब है, जो भी कंट्री इनके साथ चलेगा, जहां अपने को फायदा होगा उसके साथ चलेंगे।
हम्म।
और आज हमारी इतनी बड़ी इकोनॉमी है, इतना बड़ा कंट्री है, इतनी ग्रोथ है, उस कंट्री के साथ किसी का, किसी भी कंट्री का बिगाड़ना, इसलिए आपने देखा कि चाहे कमला जी आदि इंडियन है या नहीं है, वकील है या नहीं है, prime minister of UK, all these countries have seen the growth of Indian. इतने सारे सीईओ जो बन गए, ये ऐसा नहीं है कि पिछले दस सालों में पैदा हुए हैं, ये सीईओ जो थे पिछले तीस सालों से थे, बट हर बंदे को सडनली सीईओ बना दिया गया क्योंकि दे वांटेड कि अपनी कंपनी को ग्रो करना है तो भारत के साथ रिश्ता जोड़ो और भारतीय को ऊपर लाओ, वो तो वैसे भी काबिल लोग तो हैं ही और हमेशा थे।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
So from my point of view it will not matter generally speaking, but in terms of Trump probably will be slightly better.
हम्म।